त्योहार के इस सीज़न में बनाए घर पे दो अलग अलग बहुत ही ज़बरदस्त छेना की बहुत ही स्वादिष्ट मिठाई। तो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ आप सभी बहुत बढ़िया होंगे। तो आज हम बनाएँगे छेना की दो तरह की मिठाई, जिसमें होगा छेना की बहुत ही ज़बरदस्त स्पॉन्जी rasgulla और मलाई चॉप। तो सबसे पहले हम बनाएँगे मलाई चॉप, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए बनाते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक सॉस पैन लिया है और इसमें डाला है एक लीटर फुल क्रीम दूध, और दूध को अच्छे से बॉईल कर लेना है। और दूध अच्छे से जब बॉईल हो जाए ना, तब इसमें थोड़ा थोड़ा करके विनेगर वाला पानी डाल देना है, जब तक कि दूध फट ना जाए, यानी कि छेना और पानी अलग ना हो जाए। तो देखिए दूध हमारा फट चुका है, छेना और पानी अलग हो चुका है। अब ना हम फटाफट से इसको एक कॉटन के कपड़े में छान लेंगे। तो एक बार ना इस तरीके से ये मिठाई बना लेंगे ना, तो आप मार्केट से कोई भी छेना की या कोई भी मिठाई बिल्कुल भी नहीं लाएँगे, क्योंकि घर की मिठाई इतनी स्वादिष्ट बनेगी कि आपको मार्केट वाली तो बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगने वाली है। तो देखिए हमने छेना को छान लिया है और इसमें ना हमने डाला है नॉर्मल टेम्परेचर का पानी, ताकि इसमें जो भी खटाई होगा या स्वाद होगा ना विनेगर का, वो निकल जाएगा और टेम्परेचर भी इसका नॉर्मल हो जाएगा। और उसके बाद अच्छे से हम इसका पानी निचोड़ लेंगे और अब बनाएँगे चाशनी। तो चाशनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक बड़ी सी पतीला लिया है और उसमें डाला है एक कटोरी चीनी और तीन कटोरी पानी। और हमारी चाशनी जब तक बॉयल होती है तब तक हम यहाँ पे छेना ले लेंगे। तो छेना से अच्छे से पानी निकालें, उसके बाद इसको ना थोड़ा सा क्रश कर लेंगे और अपनी हथेली से इसको अच्छे से मसल लेंगे जब तक कि ये सॉफ्ट ना हो जाए। दो से तीन मिनट लगता है इसको सॉफ्ट होने में। और आप चाहें तो यहाँ पे थोड़ा सा एक चम्मच के करीब आप इसमें अरारोट डाल सकते हैं या मैदा डाल सकते हैं, ताकि इसका जो स्पॉन्ज बनाने वाले हैं वो फटे ना। तो अब हमने थोड़ा सा इसमें ना चुटकी भर फूड कलर डाला है येलो कलर का। आपके पास हो तो डाल सकते हैं, आपके पास जो भी कलर हो वो डाल सकते हैं, या नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं, आप प्लेन भी बना सकते हैं, बहुत ही अच्छा बनेगा। तो देखिए छेना को हमने अच्छे से मसल लिया है, बिल्कुल छेना सॉफ्ट हो गया है। और अब हम फटाफट से इसके जो है ना बॉल्स बना लेंगे और इसको ना बिल्कुल पहले सिलेंडर का शेप देंगे और इस तरीके से हाथों से दबा के इसको चपटा कर लेंगे। तो इस तरीके से, क्योंकि हम मलाई चॉप बना रहे हैं तो हमने इस तरीके का शेप दिया है। आप चाहे तो इसको बिल्कुल गोल गोल भी बना सकते हैं, या आप जिस तरीके से बनाना चाहते हैं आप उस तरीके से इसमें डिज़ाइन डाल सकते हैं, आपकी मर्ज़ी। यहाँ पे हमारी चाशनी अच्छे से बॉयल हो चुकी है। मैंने थोड़ा सा इसमें फूड कलर मिला दिया है, थोड़ा सा केसर भी मिला दिया है। और ना अब हम एक एक करके इसमें ये डाल देते हैं। तो यहाँ पे टेम्परेचर इसका बिल्कुल हाई होना चाहिए और सारे हम डाल के और इसको 15 से 20 मिनट के लिए कुक करेंगे। तो 15 मिनट के करीब हो चुका है। अब मैंने इसको चेक किया तो इसकी साइज़ देखिए डबल हो चुकी है। अब हम थोड़ा सा लट पलट लेते हैं और पाँच मिनट के लिए और इसको कुक करेंगे। तो इसको ज़्यादा टाइम नहीं लगता कुक होने में, पंद्रह से बीस मिनट लगता है। हो सकता है पाँच मिनट ज़्यादा लग जाए, पर पच्चीस मिनट से ज़्यादा नहीं लगेगा। पर अच्छे से कुक नहीं होगा तो बाद में जाके ये चपटा हो जाएगा। तो इसको अच्छे से कुक करना बहुत ज़रूरी है। बीस मिनट के करीब हो चुका था, ये अच्छे से कुक हो चुका था तो मैंने इसको उतार लिया गैस से और मैंने कढ़ाई में एक लीटर और फुल क्रीम दूध डाल दिया है। और यहाँ पे हम लगातार दूध को चलाते हुए दूध को हमें थिक करना है, एकदम रबड़ी के फॉर्म में आ जाए ना, तब तक हमें इसे दूध को चलाते रहना है। तो यहाँ पे ज़रूरी नहीं है कि आप दूध से ही बनाएँ, आप चाहे तो यहाँ पे मिल्क पाउडर से भी बना सकते हैं, जल्दी थिक हो जाएगा। आप दूध में मिल्क पाउडर मिला के जल्दी से दूध को थिक कर सकते हैं या मार्केट वाला मावा का भी यूज कर सकते हैं, पर घर की जो बनी हुई होती है ना रबड़ी, उसका स्वाद ही अलग होता है। तो देखिए दूध जो है थोड़ा थोड़ा अब थिक होने लगा है। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा इसमें दो चम्मच के करीब चीनी मिला दिया है। मैंने मिठास थोड़ा हल्का ही रखा है, आप चाहे तो इसमें मिठास बढ़ा भी सकते हैं। और फ्लेवर के लिए मैंने थोड़ा सा इलायची पाउडर डाला है, फ्रेश इलायची कूट के डाला है। देखिए दूध अच्छे से थिक हो चुका है। अब हम इसे ठंडा होने देंगे और ये हमारा अच्छे से ठंडा हो चुका है। अब हम ना इसका जो एक्स्ट्रा जूस होगा ना वो हम निकाल देंगे। थोड़ा सा रहने दीजिए, पूरा निचोड़ना नहीं है अच्छी तरीके से, हल्का सा जूसी भी होनी चाहिए। और इसको हम निकाल के प्लेट में रख लेंगे। उसके बाद जो है ना हम इसको कट करेंगे। तो यहाँ पे एक को मुझे दो बनाना है। बहुत ही आसान है, आप बना सकते हैं। चाहे तो आप यहाँ पे इसके ऊपर जो है ना बिना कटिंग किए हुए भी रबड़ी डाल सकते हैं, या तो कट करके डालेंगे तो बहुत ही अच्छा बनता है। आप एक बार ज़रूर कोशिश कीजिएगा। तो मैंने इसी तरीके से ना सारे पीसेस को कट कर दिया है। और अब ना हम रबड़ी को अच्छे से थोड़ा सा फेंट लेंगे। मैंने बहुत ज़्यादा नहीं फेंटा है, पर आप इसको अच्छे से फेंट लेंगे ना तो ज़्यादा अच्छा बनता है ये। क्योंकि मेरे हाथ में बहुत दर्द हो रहा था तो मैंने ज़्यादा फेंटा नहीं इसको। और इसको चम्मच की सहायता से ना हम इसके ऊपर इस तरीके से लगा देंगे। तो अच्छे से इसको लगाइएगा, बहुत ज़्यादा नहीं लगाना है और बहुत कम भी नहीं लगाना है। बस इसके ऊपर मलाई लगा देंगे और सारे पीसेस में अच्छे से मलाई लगा देंगे। थोड़ा सा इस पर डेकोरेशन करेंगे तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा ना केसर का टीका लगा दिया है। थोड़ा सा केसर के टीका लगाने के बाद मैंने इस पर ग्रीन कलर का भी टीका लगाया है इसको। आप अपने इच्छा अनुसार कैसे भी सजा सकते हैं, नहीं तो आप ऐसे भी छोड़ सकते हैं। तो देखिए मैंने इसको इस तरीके से सजाया है, थोड़े से उसके ऊपर बाद में मैंने पिस्ता भी डाल दिया था।
बहुत ही सुंदर देखने में लगता है और खाने में इतना स्वाद लगता है ना कि एक बार ज़रूर से बना के ट्राई कीजिए, तभी आपको पता चलेगा। और इस रक्षाबंधन आप अपने भाई को अपने हाथ की मिठाई बना के खिलाइए। तो हमारी एक मिठाई तो तैयार हो चुकी है। अब हम बनाएंगे दूसरी मिठाई rasgulla, जो बहुत ही सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनता है। अगर एक बार आप rasgulla बनाना सीख जाएंगे ना तो आप छेना की कोई भी मिठाई बना सकते हैं। कहते हैं छेना की मिठाई जो है ना वो सिर्फ गाय के दूध से अच्छी बनती है, पर मैंने rasgulla बनाने के लिए फुल क्रीम दूध का इस्तेमाल किया है और ये हंड्रेड परसेंट परफेक्ट बना था। तो आपका भी बन सकता है, आप कोई सा भी दूध इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे फुल क्रीम दूध का इस्तेमाल किया है। तो मैंने यहाँ पे गैस ऑन करके और एक पतीला में ना तीन लीटर दूध बॉईल कर लिया है। दूध जब अच्छे से बॉईल हो जाए गैस को ऑफ़ कर देना है। तो हमें बनाना है दूध का छेना। तो मैंने यहाँ पे विनेगर का पानी डाला है। थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे जब तक कि दूध हमारा फट ना जाए। तो आप यहाँ पे ना नींबू का रस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या आपके पास कोई भी खटाई हो ना तो दूध को फाड़ने में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखिए हमारा दूध जो है अच्छे से फट चुका है। अब हम क्या करेंगे, अब हम इसको छानेंगे। तो यहाँ पे फटाफट से हमें दूध को छान लेना है, मतलब छेना को छान लेना है। तो यहाँ पे ना हम फटाफट से छेना को एक कॉटन के कपड़े में छान लेंगे। तो यहाँ पे जो है ना छेना को छानने के बाद इसका जो पानी बच जाएगा ना उसको हम साइड कर लेते हैं, क्योंकि ये पानी बहुत काम का होता है। इससे जब हम रोटी के लिए आटा लगाते हैं ना तो इसका पानी इस्तेमाल कर सकते हैं, इससे रोटी बिल्कुल सॉफ्ट बनती है। तो देखिए मैंने अब जो है ना छेना में नॉर्मल टेम्परेचर का पानी डाला है। इससे छेना के अंदर जो भी फ्लेवर होगा ना वो निकल जाएगा बाहर और छेना जो है ना हमारा सॉफ्ट होगा, एकदम सॉफ्ट होगा, क्योंकि इसका टेम्परेचर भी नॉर्मल हो जाएगा। अब इसका पानी जो है ना एक्स्ट्रा वो हम निकाल देंगे। अब हम चाशनी बनाएंगे। तो चाशनी बनाने के लिए मैंने एक पतीला में एक कटोरी चीनी डाला है, तीन कटोरी पानी डाला है। और पानी डालने के बाद ना इसको अच्छे से बॉयल होने देंगे। तो यहाँ पे मैंने एक बर्तन में चढ़ाया था, मुझे दूसरे बर्तन में भी चढ़ाना पड़ा क्योंकि बर्तन हमारा छोटा हो रहा था। तो मैंने सेम क्वांटिटी में इसमें भी चीनी और पानी डाल दिया है। तो बर्तन जो है ना रसगुल्ले के लिए हमेशा बड़ा चाहिए, क्योंकि अगर आप बर्तन बड़ा नहीं लेंगे तो रसगुल्ले अच्छे से फूलेंगे नहीं, फिर रसगुल्ले अच्छे भी नहीं बनेंगे। तो इसीलिए रसगुल्ले के लिए हमें बर्तन जो है ना बड़ा चाहिए। तो जब तक चाशनी हमारी रेडी होती है ना तब तक हम यहाँ पे छेना निकाल लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे ना एक परात में छेना को निकाल लिया है और अब ना हम इसको अच्छे से मसल लेंगे जब तक कि ये सॉफ्ट ना हो जाए। तो इसको अच्छे से सॉफ्ट होने में पाँच मिनट तो लग ही जाता है। तो देखिए मैंने रसगुल्ले के लिए जो छेना है ना वो अच्छे से मसल लिया है। एकदम सॉफ्ट सा छेना जो है हमारा तैयार हो चुका है। अब हम इसके छोटे छोटे बॉल्स बनाएंगे बिना क्रैक के। तो यहाँ पे आप साइज़ जो है ना इसके छोटे बड़े अपने हिसाब से कर सकते हैं। मैंने बिल्कुल छोटे छोटे इसके रसगुल्ले बनाए, मैंने मिनी रसगुल्ले बनाए हैं। तो देखिए यहाँ पे चाशनी भी बढ़िया से बॉयल हो चुका है, इसमें अच्छे से उबाल आने लगी है। अब हम इसमें रसगुल्ले डाल देंगे। तो यहाँ पे पूरा मैं एक साथ इसमें नहीं डाल रही हूँ, आधा इसमें डालूँगी, आधा दूसरी वाले बर्तन में डालूँगी। तो यहाँ पे भी हमारा जो rasgulla के लिए चाशनी तैयार कर रहे थे ना, वो बॉयल हो चुका है। और यहाँ पे हम इसको हाई टेम्परेचर पे ढक के 20 से 25 मिनट के लिए कुक करेंगे। 15 मिनट के करीब हो चुका था। 15 मिनट में ही ये अच्छे से डबल साइज का हो चुका है। ये कुक हो चुका है अच्छे से, पर ये अभी बढ़िया से हुआ नहीं है। इसको 5 मिनट के लिए और कुक करेंगे। तो देखिए इसका जो साइज़ है बिल्कुल डबल हो चुका है। इसमें थोड़ा थोड़ा क्रैक भी आपको नज़र आ रहा होगा। इसका मतलब है rasgulla बिल्कुल बढ़िया बना है। अब 20 मिनट के करीब हो चुका था, रसगुल्ले हमारे बढ़िया से तैयार हो चुके थे। मैंने गैस को ऑफ़ कर दिया और ये 2 से 3 घंटे में ठंडा हो गया। तो मैंने सारे रसगुल्लों को एक जगह इकट्ठा कर दिया है। तो, तो देखिए रसगुल्ले हमारे कितने परफेक्ट बने हैं, बहुत ही सॉफ्ट बना है, बहुत ही स्पॉन्जी बना है। तो इस बार ना आप त्यौहार में अपने घर पे ये ज़बरदस्त मिठाई ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपकी ये मिठाइयाँ कैसी बनी है। तो चलिए हमारी मिठाई तो तैयार हो चुकी है, आप भी ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा। चलिए बाय बाय।